पर्मेशर के दस आगयाएं आज हम पर्मेशर के दस नियामों के बारे में निर्गमन गरंत अध्या उन्नीस बीस में पढ़ते हैं कि किस प्रकार ईश्वर ने मुसा को सिनाई पर्वत पर दस अगयाएं को पालन करने के लिए कहा जब मिश्र देश से निकालने के ठीक तीन महिने बाद इस्राइली सिनाई की मरुभूमी पहुँचे और उन्हों ने सिनाई की मरुभूमी पहुँचकर पहाड के सामने ही पढ़ाव डाला मुसा ईश्वर से मिलने के लिए पर्वत पर चड़ा ईश्वर ने मुसा से कहा मैं प्रभू तुम्हारा ईश्वर हूँ मैं तुमको मिश्र देश से गुलामी के घर से निकाल लाया मेरे सीवा तुम्हारा कोई ईश्वर नहीं फिर उसने कहा मैं प्रभू तेरा परम ईश्वर हूँ प्रभू अपने परमेश्वर की आराद ना करना उसको छोड़ और किसी की नहीं प्रभू अपने परमेश्वर का नाम व्याथ ना लेना प्रभू का दिन पोवित्र रखना मा बाप का आदर करना मनुस्य की हत्या ना करना ब्याबिचार ना करना चोरी ना करना जूटी गवाही ना देना परेश्त्री की कामना ना करना प्रायधन पर लालच ना करना यदि तुम मेरी बात मानोगे और मेरे विधान के अनुसर चलोगे तो तुम सब राश्ट्रों में से मेरी अपनी प्रयजा बन जाओगे क्योंकि समस्त प्रीथ्वी मेरी है तुम मेरे लिए याजकों का राजवांश तथा पवित्र राश्ट्र बन जाओगे यदि आदेश इसराइल के पूत्रों एवं मेरे प्यारे भायों एवं बहनों को सुनावो मैं प्रात्ना करती हूँ कि क्रिस्त में मेरे प्रिये भायों एवं बहनों आप लोग प्रभु इश्वर की आग्याओं का पालन करें वह हम से बहुत प्यार करते हैं वह हम पर दया करता है वह प्रेम है और अपनी आंचल में हमेशा छुपाए रखता है इश्वर बहुत महान और भग्या शाली है